Hey everyone, welcome back to my YouTube channel YONEEK Classes. कैसे हैं आप सभी? तो आज मैं आप सभी के साथ एक डिस्कशन करने आई हूँ। बेसिकली जैसा कि आप सभी जान चुके हैं Class12 के बच्चे कि उनका जो सैम्पल पेपर है वो Term2 का CBSE ने रिलीज्ड कर दिया है। हाँ जी, Term2 का जो आपका सैम्पल पेपर है वो CBSE के द्वारा जारी कर दिया गया है। तो उसको लेकर आज हम ये डिस्कशन करेंगे कि कैसा सा एग्ज़ाम आने वाला है, क्योंकि देखिए सैम्पल पेपर जैसा आता है ना उसका एग्जैक्ट वैसा ही आपका जो एग्ज़ाम होगा, पेपर होगा, आपका बोर्ड एग्ज़ाम होगा वो आने वाला है। सेम आपकी मार्किंग स्कीम रहेगी, आपके क्वेश्चन कितने नंबर के आएंगे वो सभी चीज़ें सेम होंगी, कौन से सेक्शन जो है उसमें कितने नंबर के क्वेश्चंस आएंगे, ऑल एवरीथिंग आपकी सेम रहेगी, ठीक है। तो उसके ऊपर आज मैंने पूरा का पूरा उसको एनालाइज किया। आपके जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, बेसिकली आर्ट्स स्ट्रीम के जितने बच्चों के सब्जेक्ट्स हैं जो कॉमन कॉमन से होते हैं, जिसकी इंग्लिश, हिंदी और आपका होता है pol science, history, physical education, home science, तो इनको एनालाइज करने के बाद मुझे पता चला कि आपका जो एग्ज़ाम है वो ज़्यादा लेंदी नहीं होने वाला है, ठीक है। कम क्वेश्चंस हैं, लेकिन उसमें देखिए कम क्वेश्चंस हैं तो आपकी जो मार्किंग स्कीम है हर एक क्वेश्चन की वो कम से कम 2, 3 और 5 या फिर आप 6 लगा लीजिए। 6 के बाद तो होना ही नहीं है, 6 के बाद होना ही नहीं है, चाहे तो 2 रहेगी, चाहे 3 रहेगी हर क्वेश्चन की, चाहे 5 रहेगी, चाहे 6 रहेगी। वो सेक्शन वाइज डिवाइडेड किया गया CBSE के द्वारा। जैसे कि आपका सेक्शन ए जो है उसमें इंग्लिश के एग्जाम में तकरीबन जो आपके अनसीन पैसेज है उसमें आपकी 1 थी, ठीक है, 1 मार्क के थे क्वेश्चंस। उसके बाद फिर 2, फिर जो आपका एडवर्टाइजमेंट होता है, आर्टिकल होता है, उन सब के आपके 5 थे, 3 था किसी का, एंड then फिर आपका लास्ट में कितना था, 4 था, ठीक है, 4 भी था। तो 6 से आगे बढ़ने वाला नहीं है। कहूँ तो 6 भी मुश्किल से ही किसी किसी सब्जेक्ट्स में होगा, वरना 5 से आगे आपकी मार्किंग स्कीम नहीं होने वाली है। तो अगर हमने ये डिसाइड तो कर लिया कि कितनी है उसको देखकर सैम्पल पेपर को, लेकिन हमने ये क्यों देखा, क्यों देखा वही तो आज बताने आई हूँ। स्ट्रैटेजी किस तरीके से आप अपनी तैयारी करेंगे। देखिए आपका कोई भी सब्जेक्ट लगा लीजिए, मान लीजिए आपका फिजिकल एजुकेशन है। पहले तो ये बता दूं कि फिजिकल एजुकेशन का सैम्पल पेपर जो है किस तरीके का आया है वो सारा एनालिटिक आपकी जो वीडियो है ना वो मैंने बना दी है। दूसरी चीज़, उसके बाद आपको उसकी सॉल्यूशन वीडियो भी मिल जाएगी, ठीक है। दोनों की ही लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, तो फटाफट से जाके अगर देखना चाहें तो उन्हें देख लीजिए। फिजिकल एजुकेशन का हिंदी मीडियम में आपको सॉल्यूशन कराया गया है with notes and explanation, detailed explanation आपको वहाँ पे दी जाएगी, ठीक है। पूरा अच्छे तरीके से है, अभी देखेंगे तो ज़्यादा फायदा रहेगा, क्योंकि क्या पता CBSE का कुछ भी नहीं पता है, पता नहीं कब एकदम से कहे कि एग्ज़ाम होने वाले हैं इस मंथ में।
भाई हमें पता है फैब, मार्च और अप्रैल यही हमारे तीन महीने हैं जिनमें हमारे एग्ज़ाम जो है Term2 के होने वाले हैं। बीच में न्यूज़ आई थी कि एग्ज़ाम जो है कैंसिल भी हो सकते हैं, बट स्टिल जैसे ही मैंने देखा कि सैम्पल पेपर आया है, इसका मतलब CBSE कुछ ना कुछ तो वो कर रहा है, गोलमाल सा कर रहा है, हमारे साथ गेम खेल रहा है कि पहले तो बच्चों को बोल दिया कि कैंसिल होने वाले हैं, हो भी सकते हैं, और फिर बोल दिया कि भाई सैम्पल पेपर रिलीज हो गया, अपनी तैयारी स्टार्ट कर दो। तो ये तो दो तरफा बात हो गई, इसलिए हमें तैयारी तो करनी है। जैसे कि मैंने उस वीडियो में बोला था तैयारी तो करनी है, तो जिन्होंने मेरी बात पर गौर किया होगा उन्होंने अपनी तैयारी करनी नहीं छोड़ी होगी। तो अब बात करते हैं दोबारा से अपनी मार्किंग पे। जो मैंने आपको ये मार्किंग स्कीम्स बताई आपके क्वेश्चंस की, दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, इतनी ही रहेगी। तो इससे मतलब क्या है, अब देखिए, फॉर एग्जाम्पल आपका हिस्ट्री है, पोल साइंस है, होम साइंस है, कोई भी सब्जेक्ट है, उसका आपको क्वेश्चन दिया गया है दो नंबर का। दो नंबर का क्वेश्चन है, इसका मतलब क्या है, हमें आंसर कितना लिखना होगा। बच्चों ने मेरे से ये भी पूछा था इंग्लिश में कि मैम आपका जो मान लीजिए कोई भी क्वेश्चन है उसमें थर्टी टू फोर्टी वर्ड्स आता है लिखने के लिए कि इतना लिखिए, तो हमें कितना लिखना है उसमें। अब इंग्लिश की बात तो हो जाती है अलग, क्योंकि उसमें काफ़ी बच्चे पॉइंट के उसमें आंसर दे के आते हैं, काफ़ी विदाउट पॉइंट करके आंसर दे के आते हैं, क्योंकि उसमें काफ़ी सारे पैराग्राफ्स बनकर आते हैं, ठीक है। लेकिन history, pol science, home science, physical education, ये कुछ ऐसे सब्जेक्ट हैं जिनमें हमें आंसर जो है वो पॉइंट में लिखना होता है। अगर दो नंबर का क्वेश्चन है तो आप दो पॉइंट लिख के आएंगे, ठीक है, बात को समझ रहे हैं। दो नंबर का क्वेश्चन है आपका तो आप दो नंबर लिख के आएंगे, दो पॉइंट लिख के आएंगे अपने क्वेश्चन में, अपने आंसर शीट में दो पॉइंट लिख के आने हैं। अगर क्वेश्चन आपका पाँच नंबर का आ जाता है सपोज कीजिए, तो आपको पाँच पॉइंट बना के आने पड़ेंगे, चाहे आप कैसे भी बना के आइए, आप चाहे याद करके जाइए पहले से पॉइंट्स के अगर इतने आने वाले हैं। ये तो बेनिफिट है ना हमारे पास कि हमारे पास मार्किंग स्कीम आ गई है, तो हमें पता है कि ज़्यादा से ज़्यादा पाँच तक आने वाले हैं या छः, छः तक आने वाले हैं। तो जो भी आप तैयार करें उनका छः तक कर लीजिए कि हाँ छः पॉइंट तो मेरे फराटेदार होने ही चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि एक आप थोड़ा सा भूल जाएं तो पाँच फिर भी आपके बच जाएंगे, ठीक है, फिर आप लिख सकते हैं। अब पॉइंट का मतलब मेरा किस तरीके से है, पॉइंट का मतलब ये नहीं है कि आप ऐसे फर्स्ट पॉइंट डाला और बहुत सारा पैराग्राफ सा आपने लिख दिया, नो, ये सबसे बड़ी मिस्टेक रहती है बच्चों की, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। ध्यान से सुनिएगा पॉइंट कैसे लिखते हैं, मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था आपको कैसे लिखना होता है। जो भी मैं आपकी स्ट्रेटेजी वीडियो बनाती हूँ उसमें पॉइंट्स से रिलेटेड मैं बताती हूँ कि आंसर किस तरीके से अटेम्प्ट करना है अगर आपका डिस्क्रिप्टिव होता है एग्जाम। तो डिस्क्रिप्टिव है इस साल, तो पॉइंट में कैसे लिखेंगे, जैसे कि अब मान लीजिए कोई क्वेश्चन किसी भी तरीके से आ जाता है तो मैं उसका आंसर दे रही हूँ, जैसे कि चुनाव के ऊपर आ गया है तो चुनाव का प्रचार प्रसार इस तरीके से बना देंगे हम, प्रचार प्रसार करके, या फिर चुनाव का प्रचार प्रसार, एंड then फिर ये डॉट लगा के ऐसे करके फिर आपको उसके बारे में एक्सप्लेन करना है, समझे। पहले आपको क्या करना है, पहले आपको पहले आपको जो ये पॉइंट था उसके एक छोटी सी शॉर्ट लाइन लिखी, उसको नीचे अंडरलाइन कर दिया। ब्लू पेन से कीजिए, पेंसिल से कीजिए, और अगर आपके एडमिट कार्ड में लिखा हुआ आता है कि ब्लैक पेन भी यूज़ कर सकते हैं तो ऑफकोर्स आप ब्लैक पेन से भी कर सकते हैं, ठीक है। कई बार होता है कि ब्लैक पेन यूज़ करना बिल्कुल मना कर देते हैं, इसीलिए तो बच्चा नहीं कर सकता। फिर ऐसे डॉट डाल दीजिए ऐसे, और फिर एक्सप्लेन कीजिए, समझ रहे हैं इस बात को। फिर एक्सप्लेन कीजिए। जो आपका ये वाला पॉइंट यहाँ पे आपने लिखा होगा ना, ये एक लाइन का एक सेंटेंस लिखा होगा छोटा सा, वो पॉइंट जो है टीचर बस उसे ही देखती है कई बार, क्योंकि चेक करना होता है। अब एक दिन में पता नहीं कितने पेपर उनको चेक करने होते हैं, तो सभी के अंदर का पढ़ने लग गई तो वो तो पागल हो जाएंगी, इतना किसके पास टाइम होता है, है ना। इसीलिए ऊपर का पॉइंट देखेंगी, अगर ये आपका बेस्ट है, ये टीचर को अट्रैक्ट करता है, तो टीचर का मानना है कि अंदर भी बच्चे ने बहुत अच्छा लिखा होगा। नीचे जो आप लिखेंगे तीन चार लाइन लिखिए, उससे ज़्यादा नहीं, तीन चार लिख दीजिए, ये थोड़ी ना कि आप पूरा पेज भर देंगे उसके अंदर, नहीं, तीन चार लिख दीजिए। जिसकी बड़ी हैंड राइटिंग है उसमें थोड़ा सा और ज़्यादा पेज हो जाएगा, बट तीन चार लाइन ही आपको लिख कर चलनी है, मतलब कि उसके अंदर आना चाहिए। और आपका पॉइंट जो है वो इस तरीके का होना चाहिए कि टीचर मजबूर हो जाए आपको पूरे से पूरे नंबर देने के लिए, आधा नंबर भी ना काट सके। इस तरीके का लिखेंगे तो आपके लिए बहुत बेस्ट रहेगा। तो इसीलिए मैंने आपको मार्किंग स्कीम्स देखने को कहा कि आप अपने सब्जेक्ट वाइज मार्किंग स्कीम्स देख लीजिए, किस जो आपका सब्जेक्ट है हिस्ट्री है उसमें कितने तक की आपकी मार्किंग स्कीम रहती है। अगर फाइव तक की रहती है तो पाँच पॉइंट अपने हर क्वेश्चन के तैयार कर लीजिए। इसमें अब क्या है देखिए, आपको कोई ट्रिकी क्वेश्चन नहीं आने वाला है कि जैसे टर्म वन में आया था एमसीक्यू थे, भाई हमें बिल्कुल डीप में पढ़ना था, बिल्कुल डीप में जाके कोई भी एक वर्ड दे देंगे उसके बेसिस पे क्वेश्चन पूछ लेंगे, नहीं, ऐसा नहीं होने वाला है। कोई ट्रिकी आपको नहीं देंगे इस साल क्वेश्चंस, इस बार Term2 में। इस बार बस थोड़ा सा ऐसा क्वेश्चन देंगे जो आप अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हैं, ठीक है। तो मेरा मानना ये है कि आपका जो Term2 है ना वो आपके लिए गोल्डन मौका है एक तरीके से। अगर आपने इसको अच्छे से कर लिया तो आपकी परसेंटेज 95% से अबव जाने से कोई भी नहीं रोक सकता है। तो ये काम कीजिए। और फिर बात आती है आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स की, प्रीवियस ईयर, ठीक है, क्वेश्चन पेपर की।
इनको कर लेंगे तो और बेस्ट रहेगा। सैम्पल पेपर तो करना ही करना है, वो तो मस्ट है, जो दिया है वो तो करना ही है, क्योंकि उसी में से CBSE आगे पीछे घुमा के दे देगा, पता भी नहीं चलेगा अगर नहीं करके जाओगे तो, और फिर बाद में पछताओगे कि हाँ यही था और मैंने नहीं किया। तो वो तो करना है, plus previous year question papers भी करने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। किसी भी साल के उठा लो, पिछले लास्ट ईयर फाइव ईयर के उठा लो, उनमें से जो आपका Term2 के सिलेबस में लगे हुए हैं वो तो आप देखकर अच्छे से पहचान सकते हैं कि ये क्वेश्चन है, उनको सॉल्व करके देखो, नहीं आ रहे हैं तो आपके पास एनसीईआरटी बुक है, उसको रीड करो अच्छे से, उसके बाद उनमें से आंसर निकल के आ जाएगा, ठीक है। या फिर कोई भी ऐसी रेफरेंस बुक है जिसमें आंसर दिया हुआ है मिलता जुलता, तो आप अच्छे से बना के कर सकते हैं। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स कीजिए, बहुत बेस्ट रहेगा, ठीक है। टर्म वन हो या Term2 हो, दोनों में एक चीज़ आपकी मेन रहती है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स, उनको करना बहुत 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 इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि CBSE कहीं से भी कुछ भी उठा के दे देती है। अब CBSE के पास हर साल अलग-अलग क्वेश्चंस तो नहीं आ सकते ना, चैप्टर तो वही है, चैप्टर के अंदर से कितना निकाल लेगी, सोचिए कितने क्वेश्चन बना लेगी, ऐसे करोड़ों तो नहीं बना सकती, वही कितने सालों से पेपर लेते हुए आ रहे हैं, तो उन्हीं में से आगे पीछे करके देंगे। बात समझी? और पाँच साल तक के करोगे तो बहुत अच्छा रहेगा। इतने कर लो, मज़े से आपका पेपर जाएगा, आपके परसेंटेज इतने अच्छे आएंगे, फैमिली भी खुश होगी, आप भी खुश होंगे, रिलेटिव्स भी खुश होंगे, ठीक है, सभी टीचर्स भी खुश होंगी, स्कूल का नाम भी होगा, आपका नाम भी होगा। तो ये सब करने के लिए थोड़ा बहुत करना तो पड़ेगा मेहनत, तो ये कीजिए, आपके लिए बेस्ट रहेगा। बाय the way, हमारे चैनल पर सभी चीज़ें कराई तो जाती हैं ही, आप जैसा कि आपको पता है पहले से ही। अब एक छोटी सी बात है, छोटी सी रिक्वेस्ट है, जिन बच्चों ने पढ़ना स्टार्ट नहीं किया है उनके लिए बोलना चाहूँगी, अभी से पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि इस साल Term2 आपका इजी है, तो इजी है तो उसको अच्छे से करना है, ठीक है। इजी है, सब कुछ इजी है, उसको अच्छे से करेंगे तभी तो उस इजीनेस का फ़ायदा उठा पाएंगे, वरना नहीं करके जाएंगे तो वही टफ बन जाएगा। इसीलिए तो जिन्होंने पढ़ना स्टार्ट नहीं किया है, सच में मैं एक हम्बल रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। एग्ज़ाम CBSE कभी भी ले लेगी और आपको पता भी नहीं चलेगा कि इतनी जल्दी एग्ज़ाम आ गए। चलिए, तो जैसा कि आपका मैंने ये थोड़ा सा डिस्कशन के लिए वीडियो बनाई थी, ठीक है भाई। अब जिन बच्चों को समझना था वो समझ गया होगा, जिनको नहीं समझना वो तो एंड तक नहीं समझेगा, उनका तो फिर पता नहीं क्या होगा, ठीक है। उनको करते हैं side. By the way, video पसंद आए तो लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स में, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। And thank you for watching this video. New है तो सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को कर देना प्रेस।